दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं आपके एनुअल एग्जामिनेशन इंग्लिश पेपर की। यहाँ पर जो पहला पैराग्राफ है आपका, ये बोला गया है Jumman Sheikh and Algu Chaudhary were good friends, both were greatly respected in the village. अब जो है यहाँ पर आपको जुम्मन शेख और अलगू चौधरी के बारे में थोड़ा सा स्टोरी दी गई है, जिस स्टोरी को आप आसानी से पढ़ के समझ सकते हैं कि भैया ये जुम्मन शेख और अलगू चौधरी ये दोस्त थे, अच्छे दोस्त थे और ये जो है अच्छी तरह से रिस्पेक्टेड थे अपने विलेज में जहाँ पे गांव में रहते थे। Jumman had an old aunt, Jumman की एक बूढ़ी आंटी थी, हु हैड सम प्रॉपर्टी, और उसकी जो है कुछ जायदाद थी। This she transferred to him and on the understanding that she would stay with him and he would look after her. और वो जो है इस प्रॉपर्टी को जुम्मन को ट्रांसफ़र कर देती अगर वो इस बात से राज़ी हो जाते हैं, समझते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं कि वो जो है उन्हीं के साथ रहेगी और उस आंटी की देखभाल जो है वही करेंगे। The argument worked well for a couple of years. और जो है जो यहाँ पर जो निश्चित किया गया था वो कुछ समय के लिए सही चला, कुछ सालों के लिए सही चला। देन द सिचुएशन चेंज, और फिर जो है पूरा का पूरा माहौल बदल गया। Jumman and his family were tired of the old relative. अब ये बूढ़ी औरत से जो है जुम्मन और उसकी जो फैमिली थी वो परेशान हो चुकी थी। Jumman become became as indifferent to her as his wife. ठीक है, अब जो है जुम्मन भी ऐसा ही इनडिफरेंट हो गया जैसे कि उसकी घरवाली थी। Who guarded even the little food that the old lady wanted every day. और उसने भी जो है क्या कर दिया कि जो थोड़ा बहुत खाना मिलता था ना उसको भी जो है एवरी डे जो मिलता था उसको भी गार्ड कर दिया। She swallowed these insult along with her food for a few months. और उसने जो है जो थोड़ा सा उसको भोजन मिलता था जिसको वो निगलती थी, उसी तरह से इसने जो इंसल्ट जो उसकी बेइज्जती हुई थी इसको भी कुछ दिनों तक या कुछ महीनों तक जो है सहन किया। But patience has its limit, लेकिन सब्र का भी कोई एक समय सीमा होती है, है ना। One day she spokes to Jumman, my son, it is now obvious that I am not wanted in house. अब मुझे लगता है कि मुझे जो है इस घर में आ, घर में तो ज़रूरत नहीं है या घर की ज़रूरत नहीं है या आप मेरे को इस घर में नहीं चाहते हो। Kindly give me a monthly allowance so that I am I me so that I am not यहाँ पे sorry allowance so that I me a monthly allowance so that I can set up a separate kitchen. तो तुम जो है मंथली अलाउंस दे दो मुझे, ठीक है, ताकि मैं दूसरा किचन की व्यवस्था कर सकूं, यानी कि महीने का कुछ पैसा दो। My wife knows best how to run the house. ठीक है।
Be patient said Jumman shamelessly. अब यहाँ पर जो है जुम्मन ने कहा कि मेरी घरवाली जानती है कि कैसे जो है घर को चलाया जाता है, तो इसीलिए जो है थोड़ा सा शांत रहो। This made his aunt very angry and she decided and take her case to the village panchayat. अब जो है इस पर जो है वो बूढ़ी औरत जो थी, उसकी आंट जो थी, वो गुस्सा हो गई और उसने सोचा कि अब इस केस को जो है पंचायत में, जो गांव का पंचायत है वहाँ पे ले जाना ज़रूरी है। तो इस तरह का एक छोटा सा पैराग्राफ है जो आप समझ चुके होंगे। अब यहाँ पे जो पहला प्रश्न पूछा गया है, who were Jumman Sheikh and Algu Chaudhary, तो हम बता देंगे जुम्मन शेख और अलगू चौधरी क्या थे, वो गुड फ्रेंड्स थे। पहले लाइन में ही आप देखोगे यहाँ पढ़ के Jumman Sheikh and Algu Chaudhary were good friends, तो ये पहला लाइन में ही आपका उत्तर आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पर जो है आपका पहला जो क्वेश्चन है इसका आंसर क्या हो जाएगा, यहीं से ये पहला ही क्वेश्चन का आंसर हो जाता है, ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा। यहाँ थोड़ा डार्क कलर का यूज़ कर लेते हैं तो आपको ज़्यादा बेहतरीन समझ में आएगा। तो ये हो गया, ये पहले क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। अब जो दूसरा क्वेश्चन है उसमें क्या पूछा गया है, who insulted the old aunt. अब ओल्ड आंट का जो इंसल्ट था वो किसने किया, तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमने पढ़ा था उसकी वाइफ जो जैसी थी वैसा ही जुम्मन बन गया था, तो दोनों ने ही जो है इंसल्ट किया था। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि जुम्मन एंड his wife. इस तरह से why did Jumman aunts transferred her property to him. अब उसकी आंटी ने क्यों ट्रांसफ़र किया था, तो वो चाहती थी कि भाई जुम्मन जो है ये अंडरस्टैंड कर ले कि वो उसी के साथ रहेगी और साथ ही साथ जो है वो उस आंटी का जो है ख्याल भी रखेगा, है ना। तो इस तरह से जो है सारे आंसर्स मैंने नीचे लिखे हुए हैं, अभी बता दूंगा मैं इसका आंसर, मैं आपको पहले समझा देता हूँ। इसके बाद में who were tired of the old aunt, अरे who were tired, tired मतलब थके हुए, कौन उनसे जो उसकी बूढ़ी आंटी थी उससे कौन थक गए थे, तो हम बता देंगे जुम्मन और उसकी फैमिली जो है वो टायर्ड हो गई थी ओल्ड आंटी से। How was the behaviours of Jumman's wife with the old aunt, कैसा उसका जो जुम्मन की बीवी थी, ठीक है, उसका व्यवहार कैसा था आंटी के साथ में, बूढ़ी आंटी के साथ में। तो Jumman wife began to ill treat, यानी कि इल टीयर करती थी, यानी कि वो जो है उसके साथ बुरा व्यवहार करती थी। साथ ही साथ जो है उसका जो है उसने क्या बोला था कि वो जो है बहुत ही कम खाना देती थी, यहाँ पे दिया गया है देखो, grudged even the little food, है ना, तो ये भी इसमें आंसर में आ जाएगा। Who were tired of the old aunt हमने कर लिया। इसके बाद जो है How was the behaviour of Jumman's wife with the old aunt, तो ओल्ड आंट के साथ जुम्मन का बिहेवियर कैसा था ये भी हमने कर लिया। What did the old aunt speak to Jumman, और जुम्मन से जो है ओल्ड आंटी ने क्या बोला था, तो वो बोल रही थी कि जुम्मन जो है मुझे मंथली अलाउंस यानी मंथली पैसे दे दो ताकि मैं सेपरेट किचन बना लूँ, है ना। ये इसके सारे आंसर्स मैं नीचे बता दूंगा। इसी के बाद जो है what did the old aunt speak to Jumman, तो हमने समझ लिया ना आपने इस बात को। अब आइए अंडर वांट्स व्हाट, यहाँ पे व्हाट होना चाहिए, अंडर वांट नहीं होना। यहाँ पे मिसप्रिंट हो सकता है पेपर में, कोई दिक्कत नहीं होती, इसमें पेपरों में मिस्टेक आती रहती हैं। तो under what circumstances Jumman's aunt took her complaint to the village panchayat, तो विलेज पंचायत में जुम्मन की आंटी क्यों जो है, किस वजह से, किस सर्कमटेंसेस यानी किस परिस्थितियों में जो है उसको विलेज पंचायत के पास ले जाना चाहती थी, तो ये बताना है। इसके बाद जो है आपसे पूछा गया make plural of the following words property, तो प्रॉपर्टी का प्रॉपर्टीज हो जाएगा, तो यहाँ पे आई हट के आई ई एस लग जाएगा और वाइफ का वाइफ्स हो जाता है, डब्ल्यू आई वी ई एस हो जाएगा। मैं भी बताऊंगा अभी आपको। इंसल्ट क्या पूछा है, सिमिलर वर्ड, इंसल्ट का मतलब क्या है, सिमिलर का इंसल्ट मतलब क्या होता है आपको जो है वो क्या हो, आ, मतलब आपका बेइज्जती हो, और शेम मतलब भी ऐसा ही बेइज्जती हो गया। एड, एड मतलब जो होता है कि आपको कुछ दिया जाए, है ना, आपके साथ में ऐड मतलब ये प्रचार वाला ऐड नहीं है, ऐड मतलब कुछ आपको दिया जाए, उसको अलाउंस कहा जाता है। अलाउंस भी इसमें मांगा था, ठीक है। अब जो है ये सारा देखो यहाँ पे शेम भी लिखा हुआ है, तो शेम जो है इसका हो जाता है, इंसल्ट का शेम हो जाएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है शेम, है ना, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, शेम है। ऐड का जो है आप देखोगे ऐड का अलाउंस दिया गया है ना, अलाउंस, ये अलाउंस जो है ये इस ऐड का मीनिंग है। क्लियर हुआ? अब जो है इसके आंसर्स को मैं एक बार दिखा देता हूँ, फिर मैं आगे बात करूंगा ना, आगे के पेपर का जो सॉल्यूशन है उसको हम देखेंगे। देखो इसके आंसर्स इस तरह से लिखने हैं। जुम्मन शेख एंड अलगू चौधरी जो है वो गुड फ्रेंड्स थे, चाहे तो आगे आप लिख सकते हो कि वो दोनों जो है एक ही गांव में रहते थे। और फिर उसके बाद मैंने बताया कि Jumman and his wife insulted the old aunty, ठीक है। तो इस तरह से ये जितने भी क्वेश्चंस थे, दस के दस क्वेश्चन पूछे गए थे ना, तो ये देखो दस के दस आंसर है। पहले क्वेश्चन का आंसर ये है, दूसरे क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर है, फिर तीसरे क्वेश्चन का आंसर, फिर चौथे क्वेश्चन का, फिर पांचवे का, फिर छठे का, ये सातवें क्वेश्चन का उत्तर है, ये आठवें क्वेश्चन का, ये नौवें क्वेश्चन का, ये दसवें क्वेश्चन का। क्लियर हुआ? अब बात करते हैं इसके अगले क्वेश्चन, आपसे जो अगला क्वेश्चन पूछा गया वो कैसा पूछा गया, उसमें क्या लिखना था, ठीक है। तो ये देखिए दूसरा जो क्वेश्चन है यहाँ पर, read the following passage carefully, answer the questions below. अब थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ, आपको थोड़ा और सही दिखेगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आपको अगर थोड़ा सा दिक्कत आई होगी ना तो आप यहाँ पे फिर से आप देख सकते हैं। देखिए ये पहला पैराग्राफ था जिसका आंसर आपको लिखने थे। तो पहले क्वेश्चन का आंसर तो मैंने ऐसे ही बता दिया था कि भाई इसी पैराग्राफ में सारे आंसर्स होते हैं, बस आपको सेलेक्ट करके लिखना होता है। दस प्रश्न थे एक एक नंबर के, दसों के आंसर आपको लिखने थे।
अब जो है यहाँ पर आइए, A stamp is to many people just a slip of paper that takes a letter from one town or country to another. तो स्टैम्प जो है कुछ लोगों के लिए क्या होता है, एक पेपर का टुकड़ा होता है, जबकि स्टैम्प बहुत बड़ी चीज़ है ना। तो इस तरह से ये स्टैम्प के बारे में थोड़ा सा बताया है, ठीक है, और थोड़ा सा और भी बताया है कि भैया ये क्या हॉबी है, प्लेजर क्या है इनके, सब कुछ इसमें आप देख सकते हो। तो इस तरह का ये पैराग्राफ है। अब इस पैराग्राफ को जो है थोड़ा सा पार्ट यहाँ पे नीचे दिया गया है। अब यहाँ पे जो सारे क्वेश्चंस पूछा गया, what is stamp for many people, तो अभी बताया फॉर मैनी पीपल स्टैम्प क्या है, just a slip of paper, है ना, that takes a letter from one town और कंट्री टू अनदर। स्टैम्प जो देखा है ना आपने, स्टैम्प क्या मतलब, अरे चिट्ठी पत्र आपके घर में कभी आया होगा, किसी ने देखा होगा, स्टैम्प छोटा सा होता है, पाँच रुपए का स्टैम्प आता है छोटा सा, इतनी सी इतनी सी पर्ची चिपकी होती है लेटर पे, पोस्ट कार्ड पे देखते हो ना स्टैम्प, उसी की बात हो रही है। तो ये मत समझना कि क्या पता नहीं स्टैम्प स्टैम्प कर रहे हैं। तो स्टैम्प जो है थोड़ा समझो क्वेश्चन पेपर को तो, तो समझ में आएगा। तो इस तरह से यहाँ पर दस क्वेश्चन लिखे गए ना आपके, ये पूरे के पूरे इस दस क्वेश्चन के आंसर जो है मैं नीचे दे देता हूँ ताकि आप समझ जाओ। तो ये सारे क्वेश्चंस के आंसर्स इसी पैराग्राफ से लिखने हैं आपको। और यहाँ पर जो है आपको बताना है, एक तो find out the word from the passage which means the following. एक तो फ्री टाइम, फ्री टाइम का मतलब क्या होता है, फ्री टाइम का मतलब होता है लेजर, ठीक है ना, लेजर होता है फ्री टाइम का मतलब, लेजर जो है आपको इस पैराग्राफ में मिल जाएगा। इसी तरह से जो है प्रोफेशन क्या होता है, प्रोफेशन जो है ऑक्यूपेशन भी बोलते हैं, आपका व्यवसाय क्या है, ऑक्यूपेशन क्या है, आपका प्रोफेशन क्या है, ठीक है ना। Use stamp as a verb and as a noun in your own sentences. तो आप इसको वर्ब की तरह कैसे कर सकते हैं, तो हॉबी is collecting stamp, तो ये आपका क्या हो जाएगा, वर्ब हो जाएगा। और हम जो है नाउन कर देंगे, hobby, my hobby is collecting stamp, तो ये हो गया आपका नाउन। और अगर मैं my hobby कर दिया तो ये आपका हो गया। और यहाँ पर जो अगर मैं वर्ब की तरह यूज़ करूँ तो his stamped her foot in anger, ठीक है, स्टैम्प्टेड मतलब उसके जो पैर में जो है ना उससे चोट लग गई। तो इस तरह से आप जो स्टैम्प को यूज़ कर सकते हैं। बाकी आप अपनी मर्जी से बहुत सारे वर्ड्स लिख सकते हैं, अब आपकी इच्छा है कौन सा लिखना चाहें। तो यहाँ पहला क्वेश्चन पूछा गया है, इसका दूसरा पार्ट यहाँ पर है। तो इन सभी क्वेश्चंस के आंसर मैं नीचे आपको दे देता हूँ ताकि आप समझ पाएँ कि इसको आंसर्स को कैसे लिखने थे। ये देखिए, ये रहा दूसरे क्वेश्चन का जो पैराग्राफ है ना, for many people a stamp is just a slip of paper that takes a letter from one town और कंट्री टू अनदर। यानी कि एक स्टैम्प क्या होता है, एक जस्ट ए पेपर का टुकड़ा होता है छोटा सा, वो क्या करता है, एक लेटर को जो चिट्ठी पे चिपका देते हैं तो उस चिट्ठी को जो है एक गांव या फिर एक दूसरे कंट्री में भेजने का काम करता है ना। इसी तरह से ये पहला क्वेश्चन का आंसर है, फिर दूसरा देख रहे हो आप, पहला क्वेश्चन का आंसर है, फिर दूसरे क्वेश्चन का आंसर है, फिर तीसरे क्वेश्चन का आंसर है, चौथे क्वेश्चन का आंसर है, पांचवें का, छठे का, सातवें का, ठीक है, सात क्वेश्चन का आंसर हो गए। और ये आठवें क्वेश्चन का आंसर है, फिर ये नौवें क्वेश्चन के दो पार्ट्स थे और ये दसवें क्वेश्चन का आंसर है। नाउन बना दिया मैंने, वर्ब बना दिया है। अब इस पैराग्राफ को एक बार दोबारा देख लो, अगर आपने पढ़ा नहीं है तो दोबारा पढ़ लेना।
ठीक है, फिर बाकी आंसर्स मैं बताऊंगा आगे चल के आपको, आपके फिलअप्स में कैसे भरने हैं। ये देखो स्टैंप वाला जो है ना, यहाँ से यहाँ तक ये थोड़ा सा, ये छोटा सा पैराग्राफ यहाँ से यहाँ तक है, और फिर जैसे ये पैराग्राफ यहाँ ख़त्म होता है ना, थोड़ा सा पैराग्राफ यहाँ पर भी है, ये चार लाइन का, साढ़े तीन लाइन का बल्कि यहाँ तक ख़त्म हो जाता है। तो यही है पूरा स्टैंप वाला पैराग्राफ। इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद आप समझोगे कि इसका आंसर क्या है, जो कि मैं आंसर बता चुका हूँ। अब जो है राइटिंग सेक्शन आता है, तो इसमें जो है आपको बताया गया, imagine you are Amit living in Kota, your uncle sent you dictionary as a birthday gift, write a letter to him thanking for the gift. अब उस गिफ्ट के लिए जो आपको धन्यवाद पत्र लिखना है तो आपको बताना है, या अगर आप चाहें तो इन पॉइंटों का जो है फॉलो कर सकते हैं। यू मे टच, आप जो है इन पॉइंटों को भी टच करके ले सकते हैं, और इन पॉइंटों का बहुत महत्व होता है, तो इनको टच कर लो कि when and how you celebrate your birthday, तो आपने कब आपका बर्थडे था और आपने कैसे अपने मित्रों को निमंत्रित करके जो है बर्थडे मनाया। और व्हेन डिड यू इनवाइट, आपने कब उनको बुलाया था। हाउ वाज द प्रोग्राम, कैसा प्रोग्राम रहा था। थैंक्स फॉर द गिफ्ट, आप जो है अंकल को लिखोगे ही, तो ये सारी चीज़ें जो है आप बताओगे। इसी में और ऑप्शन है, अगर आप ये नहीं करना चाहते तो और ऑप्शन कर सकते हैं। Suppose you are Manish studying in government senior secondary school Deoli, compose an email to be sent to the principal of your school requesting him to arrange extra classes in math and science as the syllabus are incomplete. तो इस तरह का प्रश्न पत्र का जो क्वेश्चन है ना, मैंने आपको अर्धवार्षिक परीक्षा है ना उसमें भी कराया था, तो आप इसको कर सकते हो आसानी से। आपको एक ईमेल लिखना है कि भैया आपका सिलेबस जो है कंप्लीट नहीं हुआ है। चौथा जो प्रश्न है, your school is organising debate, यानी वाद विवाद प्रतियोगिता हो रही है किस पे, ban the use of mobile phones for the students, छात्रों के लिए मोबाइल फ़ोन जो है बंद हो, इसके ऊपर जो है वाद विवाद होना है, आपस में जो है डिबेट होनी है। Write a debate in favour of the motion in about 60 to 80 words with the help of the given lines. You are ठीक है ना, तो आप जो है आप अपनी मर्जी से लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है यहाँ पे आपको लाइंस दी जाए। इसी में और पार्ट है, you are Ankita student of class ninth, you have to deliver a speech for your juniors in the morning assembly with the help of the given outlines prepares on speech. अब आपको क्या है वो जो आपको देना है speech, importance of hard work क्या होती है इसके ऊपर आप चाहें तो इन पॉइंटों को जो है यूज़ कर सकते हैं। अब आगे जो है नेक्स्ट क्वेश्चन उसकी बात करते हैं। यहाँ पे पूछा गया डेवलप ए स्टोरी, 50 से 70 वर्ड्स में आपको जो है स्टोरी बताना है। ये कैप सेलर और ट्रेवल्स प्लेस टू प्लेस है, बैग ऑफ कैप्स मंकी जो है उसका वो ले लेता है, तो ये वाला जो आपको याद हो गया स्टोरी कौन सा है, तो ये स्टोरी आपको लिख देनी है। इसी तरह से अगला जो इसका प्रश्न बनेगा उसमें भी आपको और ऑप्शन मिलेगा। देखो यहाँ पे और ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ पे देखो और ऑप्शन में।
A patient who has been unwell for some time, ठीक है, कोई पेशेंट है जो कुछ समय के लिए बीमार है, goes his, goes to his doctor, वो अपने डॉक्टर के पास गया। Write an imaginary, imaginary dialogue which may take place between the patient and doctor. अब आप जो है मान लो कि पेशेंट है, मरीज हैं, आप डॉक्टर के पास गए तो ड-, आपने डॉक्टर को क्या बोला, डॉक्टर ने आपको क्या बोला, ठीक है, ये चीज़ें आपको जो है इसमें बतानी है, बस यही चीज़ आपको यहाँ पे समझानी है, ठीक है। अब इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, तो यहाँ पर जो है your alignment है, ठीक है, तो इसमें ए हाई फीवर है आपको, तो आपने बताया कि मुझे हाई फीवर है, हैं, सर्व हेडेक भी है, शिवरिंग जो है वो बार बार होता रहता है। ब्लड रिपोर्ट जो है डॉक्टर ने बोला कि ब्लड रिपोर्ट आपको कराना पड़ेगा, चेक करवाइए, ठीक है। फिर आप डॉक्टर ने बताया ब्लड रिपोर्ट चेक करके मलेरिया है, फिर उसने इंजेक्शन लगाया लैरिगो, ठीक है ना। तो इस तरह से आप जो है बता सकते हैं। ग्रामर के क्वेश्चंस की बात करें तो यहाँ पर जो है आपको ऑप्शंस दिए गए हैं ब्रैकेट्स में, ठीक है। इन ब्रैकेट्स का यूज़ करके करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ड भरना है। जैसे गेट है तो Ratan usually dash up up at four o'clock in morning. अब हमेशा की बात हो रही है कि भाई चार बजे उठता है तो गेट्स आ जाएगा, रतन अकेला है तो गेट्स आ जाएगा। The sun sets, क्योंकि सन हमेशा है तो ये भी हमारा प्रेजेंट टेंस में होता है, क्योंकि सन जो चीज़ हमेशा होती रहती है, जो चीज़ हमेशा के लिए होता है वर्तमान में चलता है वो, तो यहाँ पे सेट्स आ जाएगा इन वेस्ट। अगर राइ, अगर आपका यहाँ सेट्स नहीं होता, राइज होता, ठीक है, तो अरे यहाँ पे अगर यहाँ पे वेस्ट की जगह क्या होता आपका नॉर्थ होता, तो नॉर्थ में आपका ये क्या होता राइजेज हो जाता। यहाँ पे आपका सेट की जगह राइज आता ऑप्शन में, R I S E rise आता, तो यहाँ पे आप राइजेज लिख देते R I S E S. We dash to meet our friend last night, तो गो का यहाँ पे वेंट हो जाएगा, हाँ, क्योंकि हम लास्ट नाइट गए थे तो हम वेंट हो जाएँगे, है ना, हम गए थे। और यहाँ पर जो Tom dash a book from the library two days ago, अब दो दिन पहले तो स्टील किया गया ना, तो स्टोलन हो जाएगा कि उसने चुरा लिया था। सी डैश ऑन मंडे, कम आ गया है तो ऑन मंडे आएगी तो सी विल, यानी कि भाई आएगी, गा गे गी लग गया तो विल आ जाएगा, will come, ठीक है। इस तरह से आपको थोड़ा सा समझदारी से काम करना है। अब यहाँ पर जो है दो ऑप्शंस दिए जाएँगे, इन दोनों ऑप्शंस में से आपको जो है भरना है कि कौन सा जो है आपका सही <coughs> वर्ब यहाँ पे यूज होगा। The book on the table dash mine, तो बुक है वो मेरी है तो क्या है, इज है, तो यहाँ पे इज आ जाता है, सही आंसर है इज, ठीक है, यहाँ पे इज लिखा हुआ है, इज आंसर सही है। Ram with his friend dash come, तो राम विद हिज फ्रेंड्स, बहुत सारे फ्रेंड्स है तो यहाँ पे हैव आ जाएगा, ठीक है। खाली राम विद हिज फ्रेंड आता ना तो यहाँ पे हैज आ जाता। द पुअर डैश मिसरेबल, तो द पुअर आर मिसरेबल होता है, पुअर अकेला नहीं है, पुअर सभी के लिए उपयोग किया जाता है, पुअर्स नहीं लिखा जाता। I bought the car which dash very costly, तो I brought a car, brought the car, तो द कार तो उसने एक ही खरीदा होगा ना, तो विच वॉज आ जाएगा, तो which was very costly. Next जो क्वेश्चन है, if I dash you I would do it, तो अगर मैं तुम होते तो मैं ये कर लेता। तो इफ आई के साथ क्या आता है, आई के साथ वॉज नहीं आता, आई के साथ वर आता है, तो वर जो है इसका राइट आंसर हो जाता है। इसके साथ जब कंपेयर करते हैं तो वर आएगा। वैसे तो आई के साथ आप वॉज भी लिख सकते हैं, I was sleeping, I was going, तो इस तरह से भी होता है। लेकिन यहाँ पर जो है आ, इफ आई, यहाँ पे इफ लगा दिया, अब कंपेयर कर रहा है तो इफ आई वर, ठीक है, यहाँ पे आई वर आता है। अब यहाँ पे सुटेबल डिटर्मिनर्स भरना है, ए एन दा में से आपको जो है सम एनी हाउ मच जो होता है इसमें से भरना है। The meeting was held in dash big hall, तो इन ए बिग हॉल आएगा, तो ए बिल्कुल सही ऑप्शन है इसका, एन नहीं आएगा, दा नहीं आएगा। I will finish this work within dash hour, तो विद इन एन आवर, ये आर है ना तो इसमें एच साइलेंट होता है तो आर बोलते हैं, ठीक है, तो एन आ जाता है यहाँ पे। We study in dash same school, तो we study in the same school, in the same school, तो यहाँ पर जो है एन ए आ गया, यहाँ पे एन आ गया, यहाँ पे द आ गया। इसी तरह से dash boys are playing there, तो कितने बॉयज हैं, तो एनी तो आएगा नहीं, मैनी अगर ऑप्शन में होता तो मैनी कर लेते, सम है तो सम इसका सही आंसर हो जाएगा। I have not dash friends, तो I have not many friends, much नहीं होता है कभी भी, हमारे फ्रेंड होते हैं वो मैनी होंगे या फ्यू होंगे, मच नहीं होंगे, ठीक है, तो यहाँ पर मैनी हो जाएगा इसका सही आंसर। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, fill in the blanks with the appropriate prepositions. अब प्रीपोजिशन ओ जो ऑन, इन, इन टू और ऑफ लगता है ना, ये प्रीपोजिशंस होते हैं। She goes to school dash foot, तो ऑन फुट जाती है, अपने पैरों पे जाती है, तो ऑन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। विद फुट और बाई फुट नहीं जाएगी। बस वगैरह होता तो बाई वगैरह हम लगा लेते, ठीक है। ही लिव्स डैश इंडिया, तो he lives in India, at India और इन टू इंडिया तो होगा नहीं, तो इन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। Mohan jumped dash the river, तो इन टू द रिवर, नदी में कूदा तो इन टू आएगा, इन रिवर नहीं आएगा, अपॉन नहीं आएगा, ध्यान रखना। सीता डाइड डैश कैंसर, तो Sita died of cancer, by cancer नहीं होता, विद कैंसर नहीं होता, ऑफ आता है, बीमारी के साथ ऑफ लगता है। Govind purchased his this watch dash five hundred rupees, तो फोर फाइव हंड्रेड जो भी पैसे होंगे ना वो उसमें फोर आता है, फोर ओनली आएगा। कभी भी पैसे से कोई चीज़ खरीदी जाती है तो उसके लिए फोर होता है, ठीक है। अब जो है प्रो सेक्शंस जो आता है बिहीव से, I get a cheap cheap room in the centre of town and sleep for hours, इस तरह से है आपका ये, आपको याद आ गया होगा कहाँ से लिया गया है ये, तो आपको जो है इस पैराग्राफ को एक बार पढ़ लेना है और उसके बाद जो है आप इसका आंसर्स दोगे। तो सबसे पहला जो प्रश्न पूछा गया है, in which town does author stay, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा काठमांडू लिखा हुआ है पैराग्राफ में, आपने पढ़ लिया होगा, पॉज करके पढ़ लिया करो। Which two religions have been mentioned in the passage, तो कौन कौन से दो रिलीजन्स धर्मों की बात हुई है, हिंदू और बुद्ध की।
What does sign declare about entry at Pashupatinath? तो साइन क्या करता है वहाँ पे, क्या इंडिकेट करता है? Entrance for the Hindus only. यहाँ पे साइन लिखा हुआ है पशुपतिनाथ में कि जो एंट्री है वो केवल हिंदुओं के लिए है, ठीक है। How is the atmosphere near the temple of Pashupatinath? तो कैसा यहाँ पर जो, अ, टेंपल के पास जो एटमॉस्फेयर है वो कैसा है? तो ये फेरिबल कंफ्यूजन, ठीक है, फेरिबल कंफ्यूजन है, ध्यान रखना। Why does everyone bow and make away? तो यहाँ पे इसका, अच्छा, तो यहाँ पर जो है why does everyone bow and make away, तो यहाँ पे जो हो जाएगा for a royal Nepalese princess for whom, ठीक है ना, उसके लिए जो है ये everyone bow and make away. यहाँ पर जो है वेयर डज मंकी जंप, तो शिवालिंगा पर जो है वो जंप किए, जो शिवलिंग होता है ना उसी को बोलते हैं शिवलिंगा इंग्लिश में। यहाँ पर जो ये आंसर है ना इसका, ये वाला why does everyone bow and make away, तो यहाँ से आप देखोगे ना ये वाला आंसर यहाँ से लेकर के यहाँ तक है ये पूरा। इसके बाद जो है which river has been mentioned in the passage, तो बागमती रिवर की बात की गई है। How do the monkeys fight each other, तो वो मंकी कैसे एक दूसरे से लड़ते हैं, पैराग्राफ में सब बताया है। Find the word from the passage which means opposite of expensive, expensive मतलब महँगा, चीप मतलब सस्ता। Find the word from the passage which means similar. Wonder, wonder मतलब आपका जो है बहुत बड़ा जो है वो होता है, आश्चर्यचकित हो जाना कि मैं तो यार I am wondered, तो ये वंडर्ड और वंडर का जो आपका सिमिलर वर्ड हो जाएगा कन्फ्यूजन, ठीक है, आश्चर्यचकित हो गया, मैं भी कन्फ्यूजन में हो गया, आश्चर्यचकित इसको ही बोलते हैं। इसी तरह से आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, why was Kezia afraid of her father. Next है why did Einstein write a letter to Franklin Roosevelt. Why was Santosh sent to the local school. How did Bruno pass his time when he was quite young. इसके बाद जो बारहवां क्वेश्चन बनता है वो कैसा बनता है, what were the reactions of Abdul Kalam's parents when he wanted to leave home. Next जो है इसमें पूछा गया आपसे, देखिएगा यहाँ पर पूछा गया है आपसे क्वेश्चन सारे का नहीं आंसर देने हैं, इस तरह के सारे क्वेश्चन आपको पढ़ने हैं। आंसर एनी टू, कोई भी दो आपको आंसर्स देने हैं, यहाँ पे बोला गया है, ध्यान रखना है, पढ़ना जरूर क्वेश्चंस को। यहाँ पर आपको कोई भी एक ही आंसर देना है, तो आप ये मत सोचो कि मैं सारे करने बैठ जाऊँ तो पेपर ही छूट जाएगा आपका। Prove that Gerard is a calm and nonchalant, ठीक है। अब यहाँ पर जो है नेक्स्ट आपका पूछा गया explain one stanza with reference of context. तो यहाँ पे दो स्टेंजा दी गई है, इसमें से कोई भी आपको एक को एक्सप्लेन करना है। रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट तो आपको संदर्भ सहित व्याख्या बोला गया है कि भैया स्टेंजा कहाँ से लिया गया है, इसके लेखक कौन है, ठीक है, और इस इस लाइनों का मतलब क्या है, ये आपको समझाना होता है, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं संदर्भ और व्याख्या लिखना है ना। इसके बाद जो है आंसर एनी टू, अब यहाँ पर आंसर आपको कोई भी दो ही देने हैं। थोड़ा सा ध्यान रखना पेपर पढ़ते समय कि आपको जो बोला गया उतना ही करना, एक्स्ट्रा करके मत आना, नंबर एक्स्ट्रा नहीं मिलेंगे, टाइम आपका वेस्ट होगा। What should we do the make friends with the wind, ठीक है, और what are the three things that the poet wants to do when he goes back there. Next जो क्वेश्चन है, सभी के लेसन्स के नाम जो है उसके सामने लिखे हुए हैं। How does the poet suggest that all people on earth are the same. और फिर पंद्रहवा क्वेश्चन पूछा गया है, इसमें से कोई एक क्वेश्चन आपको करना है, एनी वन बोला गया है, ठीक है। How does the guru manage to save his disciples life, उसके चेलों की उसने रक्षा कैसे करी, उसने बचाई कैसे, ये बताना है। How did Olga help Lokav is saving his life. अब इसके बाद जो है आपका सोलहवां प्रश्न जो है यहाँ पे देखिए क्या पूछा गया आपसे, आंसर एनी वन, यहाँ पे भी आपको कोई एक का ही आंसर देना है, सॉरी टू का आंसर देना है, कोई भी दो का आंसर देना है। Who is the real culprit according to the king in the story, कौन जो है असली में गुनहगार था। Why is his fingers bleeding, उसके जो है वो क्या कहते हैं उसको, फिंगर्स मतलब उंगलियां क्यों खून से बह रही थी या उंगलियों से खून क्यों निकल रहा था। How have the people of the community help one another, और इसके बाद है why did the swallow not leave the prime and go to Egypt, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन पेपर है जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी रहेगा। सारे क्वेश्चंस के आंसर ज़्यादातर हम डिस्कस कर चुके हैं, इस तरह क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जितने भी आपको हिंदी का बता दिया मैंने, एसएसटी का पहले डाल दिया था एक जगह, एसएसटी का हुआ था उसको डाल दिया है, हिंदी का जहाँ हुआ उसको भी डाल दिया। आपके पचास ज़िले हैं, पचास ज़िलों में पचास तरह के पेपर आते हैं, ध्यान रखना। आपके पचास ज़िले हैं, मैंने बता दिया था हिंदी के वीडियो में, एसएसटी के वीडियो में बताया कि पचास ज़िले हैं आपके और पचास ज़िलों में जो है पचास तरह के पेपर आते हैं, हैं, लेकिन कुछ पेपर जो है पाँच छः ज़िलों में सेम ही रहता है, तो ये ध्यान रखना है। और बाकी ज़िलों में जो है इन्हीं में से कुछ प्रश्न उठा के दिए जाते हैं। तो अगर आप समझदार हैं, आपको पढ़ना आता है, आप अगर पढ़ सकते हैं तो इन सभी चीज़ों को पढ़िए, याद करिए, आपका पेपर जो है बेहतरीन हो पाएगा। जितनी जल्दी हो सके, जितना ज़्यादा पढ़ सकते हैं उतना बेहतरीन रहेगा आपके लिए। जिन जिन ज़िलों के उपलब्ध हो पा रहे हैं पेपर, जहाँ जहाँ हो रहे हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका हिंदी का है तो सभी ज़िलों में हिंदी का होगा, वहाँ पर इंग्लिश का हो रहा है, कहीं पर साइंस का हो रहा है, कहीं पर सोशल साइंस का हो रहा है, कहीं पर मैथ्स का पेपर हो रहा है। तो हर पेपर जो है हर ज़िले में अलग अलग टाइम पे अलग अलग हो रहा है, टाइम टेबल भी बिल्कुल अलग है आपके पचास ज़िलों का। तो ये ध्यान रखना है कि हर जगह का पेपर जो है एक जैसा नहीं है और हर जगह पे जो है सेम पेपर नहीं हो रहा है। कुछ ज़िलों में एक जैसा पेपर हो रहे हैं, यानी कि आज हिंदी है बाड़मेर में तो बीकानेर में भी हिंदी हो रहा है। मान लो मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि आज अगर आप हिंदी देते हो।
तो सभी पचास जिलों में हिंदी नहीं होगा, बाड़मेर में होगा, बीकानेर में होगा, या फिर जोधपुर में होगा, या जयपुर में होगा, तो यहाँ पर जो है हिंदी हिंदी होगा, बाकी ज़िलों में कहीं पे इंग्लिश होगा, फिर कुछ ज़िलों में जो है सामाजिक विज्ञान का होगा, कुछ ज़िलों में जो है साइंस का होगा। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि सेम डे में सभी जगह सेम पेपर नहीं होते हैं, ठीक है, यानी कि सेम सब्जेक्ट का पेपर नहीं होगा, ये ध्यान रखना है। बाकी आपको जितना पढ़ना है वो पढ़ते रहिए, सब कुछ उपलब्ध है, आपके ऊपर डिपेंड है। Thank you very much, have a good day.